आयोध्य मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद और इंडिया मजलिस इतिफादुल मुसल्मिन प्रमुक असुद्दीन ओबैसी ने कहा कि वो इस फैसले से खुश नहीं है ओबैसी ने कहा कि ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट से गलती नहीं हो सकती है उन्हें ने कहा कि हमें पांच एकर जमीन के खैरात की जरुरत नहीं है जिन लोगों ने 1992 में धाचा गिराया था उन्हें ही मंदिर बनाने के अधिकार दे दिया है उन्हें ने कहा कि कोर्ट ने माना है कि वहां मंदिर नहीं था मेरी राय है कि पांच एकर जमीन नहीं लेना चाहिए AIMIM के चीफ ने कहा कि मैं मुस्लिम पर्सनल लौबोर्ड से सहमत हूँ हम हक के लिए लड़ रहे थे हमें पांच एकर जमीन नहीं चाहिए हमें किसी की भीग की जुरत नहीं है हमें खैराद नहीं चाहिए पर्सनल लौबोर्ड को जमीन लेने से इंकार कर देना चाहिए